Hello everyone, welcome to Learn Abhi. I am Shivani Chauhan. Class seventh maths chapter two exercise 2.5 का हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर टू। इतने सारे इन्होंने पार्ट्स बना रखे हैं ना, तो मतलब एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करने में काफ़ी टाइम लग जाता है, इसलिए एक वीडियो में एक ही क्वेश्चन हो पा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमें फर्स्ट पार्ट में बोला गया है कि 4.8 को आप 10 से डिवाइड करो। तो 4.8 डिवाइड जो है उसके लिए आप क्या करते हैं, अपॉन लगा देते हैं 10। तो देखो भाई, ये ना इसमें आपको कुछ सॉल्व नहीं करना है, आपको ज़ीरो की शिफ्टिंग सिखाई जा रही है। कैसे? 4.8 है और नीचे अपॉन में 10 है, तो आप पॉइंट हटाओगे ज़ीरो बढ़ाओगे, है ना, ये करोगे, पॉइंट हटाया ज़ीरो बढ़ाया, तो फिर उसके बाद अब आपका पास क्या आएगा, four eight upon one double zero आया। तो नीचे दो ज़ीरो थे तो दो नंबर के आगे आप लोग क्या लगा दोगे, पॉइंट लगा दोगे। दो नंबर के आगे पॉइंट लग जाएगा तो आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर एट। या फिर अगर आपको बहुत ही क्विकली करना है तो जब भी आप देखें कि नीचे डिवाइड में टेन है तो सॉल्व मत करो, पॉइंट को एक शिफ्ट और आगे कर दो बस। तो इस फर्स्ट वाले का आंसर हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर एट। आप लोग को आया समझ क्या हुआ है यहाँ पर? पॉइंट फोर पॉइंट एट था अपॉन टेन था, पॉइंट हटाया ज़ीरो बढ़ाया, नीचे दो ज़ीरो आ गए तो दो नंबर के आगे पॉइंट लग जाएगा। ठीक है, चलो सेकंड पार्ट देख लेते हैं। Four five fifty two point five divided by ten, same process follow होगा। Fifty two point five upon ten, point हटाएंगे, एक और ज़ीरो बढ़ा देंगे। तो अब देखो कितने ज़ीरो हो गए, अब नीचे दो ज़ीरो हो गए। अब क्योंकि नीचे दो ज़ीरो बन गए हैं तो इसलिए दो नंबर के आगे पॉइंट लग जाएगा। दो नंबर के आगे पॉइंट यानी कि five point two five. Third part, third part में हमें बोला गया है zero point seven divided by ten. देखो इसका आंसर जो है ना वो आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन। क्यों? क्योंकि भाई देखो पॉइंट लगा हुआ है और नीचे डिवाइड में टेन है तो ये पॉइंट और आगे खिसक जाएगा। मैं आपको करके दिखाती हूँ। पॉइंट हटेगा, नीचे एक और ज़ीरो बढ़ जाएगा, तो ये बन गया सेवन अपॉन हंड्रेड। तो ये क्या होगा, सेवन, क्योंकि नीचे दो ज़ीरो हैं तो दो नंबर के आगे पॉइंट, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन आ जाएगा। फोर्थ पार्ट है हमारा, फोर्थ पार्ट में है thirty three point one.
Thirty three point one divided by ten, तो thirty three point one upon ten, point हटाएगा, ज़ीरो बढ़ा देगा नीचे, तो क्या आ जाएगा हमारे पास ये वाला, ये आ गया हमारे पास three three one upon hundred. क्योंकि नीचे दो ज़ीरो थे इसलिए दो नंबर के आगे point, three point three one. Fifth part, two, fifth part है हमारा two seventy two point two three divided by ten. यही करना है सब में यार, बोरिंग सा, सच में मेरे को भी बोरिंग लग रहा है। अपॉन टेन, पॉइंट हटाएंगे, दो नंबर तो दो ज़ीरो। अब क्योंकि तीन ज़ीरो थे तो तीन नंबर के आगे पॉइंट लग जाएगा, वन टू थ्री, तो आंसर आ जाएगा twenty seven point two two three. Zero point five six divided by ten upon ten, point हटाया, पॉइंट के आगे दो नंबर थे तो नीचे दो ज़ीरो बढ़ जाएंगे, ये आ जाएगा फिफ्टी सिक्स अपॉन एक दो तीन। तो क्योंकि तीन ज़ीरो है तो ऊपर के तीन नंबर के आगे पॉइंट लगेगा, तो हम एक ज़ीरो बढ़ाएंगे फिर पॉइंट लगा देंगे, तो zero point zero five six. ये हो गया सिक्स्थ पार्ट। अब देखते हैं seventh part. Three point nine seven divided by ten, तो three point nine seven upon ten, point के बाद दो नंबर है तो पॉइंट हटाओगे और दो ज़ीरो बढ़ा दोगे, तो ये आ जाएगा three nine seven upon one two three, one thousand. तो तीन नंबर के तीन ज़ीरो हैं तो तीन नंबर के आगे पॉइंट लगेगा, तीन नंबर के आगे पॉइंट और ज़ीरो, तो zero point three nine seven. ये हमारे सारे के सारे सेवन पार्ट्स हो गए। अब हम लोग देख लेते हैं, चलो क्वेश्चन नंबर थ्री, बिल्कुल सेम चीज़ करनी है क्वेश्चन नंबर थ्री में भी। इसमें क्योंकि सब पे टेन था और क्वेश्चन नंबर थ्री में सबके नीचे हंड्रेड लगा रखा है, तो two point seven divided by hundred, क्योंकि दो ज़ीरो हैं तो दो नंबर के आगे पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा। Two point seven upon hundred, point हटाएंगे, ज़ीरो बढ़ा देंगे, twenty seven upon one thousand, तो वन टू दो नंबर और इसके आगे एक और ज़ीरो और उसके आगे पॉइंट, क्योंकि तीन ज़ीरो थे नीचे और यहाँ पे ज़ीरो, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन। इस वाले ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं है, नहीं लगाओगे तो भी काम चल जाएगा। तो लगाया मैंने इसलिए क्योंकि स्टैंडर्ड होता है।
अपॉन हंड्रेड पॉइंट हटाओगे, ज़ीरो बढ़ा दोगे, क्या आ गया? अब देखो ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री के आगे ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है तो इसलिए सिर्फ थ्री लिख रही हूँ मैं। अब अब क्या लिखेंगे? तीन नंबर के आगे लगाना है थ्री, एक, दो और फिर इसके आगे पॉइंट। ये भी छोड़ सकते हो बट स्टैंडर्ड ये होता है कि इसके आगे भी ज़ीरो लगा दो। सब में सेम ही करना है बिल्कुल। अपॉन हंड्रेड तो भाई पॉइंट हटाओ, नीचे ऑलरेडी दो ज़ीरो थे तो दो ज़ीरो और बढ़ा दो, सेवन एट और एक दो, क्योंकि चार ज़ीरो थे ना तो चार डिजिट के आगे लगेगा पॉइंट। फोर्थ पार्ट देख लो भाई, फोर्थ पार्ट में हमें बोला गया है four three two point six divided by hundred upon hundred. Point हटाएंगे, ज़ीरो बढ़ा देंगे, नीचे तीन ज़ीरो हैं तो हम तीन नंबर के आगे पॉइंट लगा देंगे, four point three two six. Fifth part देखते हैं, two three point six divided by hundred, हटा देंगे तो ये दो ज़ीरो तो पहले से थे, एक और ज़ीरो आ जाएगा। अब तीन नंबर के आगे हमें पॉइंट लगाना है, तीन नंबर के आगे पॉइंट लग गया। Last part ninety eight point five three divided by hundred, तो nine eight point five three upon hundred, point हटाएंगे, दो और ज़ीरो बढ़ा देंगे, तो हम अब चार ज़ीरो हैं तो चार नंबर के आगे पॉइंट आएगा, zero point nine eight five three. तो ये हमारे हो गए थर्ड क्वेश्चन के सारे पार्ट। वीडियो पसंद आए तो like share and subscribe. Thank you.